नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे फिर से एक न्यू ब्लॉग में। दोस्तों आज हम आए एक ऐसी जगह जहाँ की अपनी एक अलग कहानी है। बात करते हैं Uttar Pradesh राज्य के सुप्रसिद्ध जिला Firozabad, जो कांच की नगरी Firozabad है, वहाँ से तकरीबन 34 किलोमीटर दूरी पर यह कस्बा पड़ता है Sirsaganj.
जैसा कि दोस्तों अब हम आ चुके हैं Sirsaganj में और फ्रेंड्स एक डाउट क्लियर कर लेता हूँ कि Sirsaganj का मेन मार्केट किधर है।
यहाँ का ब्लॉग शूट करने आए।
तो ये देख सकते हैं खेत वगैरह और यहाँ तो अरे बाबा,
हाँ
अरे ये Sirsaganj का मेन मार्केट किधर साइड है?
पहले जो करे का जो पहले तो बंद कर ले जो काय को खींचे जो जो खींचो मत फोटो मत खींचो फोटो बंद करो साइड।
अरे वीडियो बनाते हैं आपके शहर का। अरे फिर वीडियो बना के दिखाएंगे, यूट्यूब पे डालेंगे आपका।
हाँ मैं ना जान दो बूटू बूटू टू यो बंद करो हमारे यहाँ ये मत करो।
अरे आपका शहर दिखाएंगे, कोई वैसी वीडियो नहीं बना रहे हम।
अरे कैसी वीडियो बना रहे हो तुम लेकिन ये हमारे यहाँ जब हमारा ना आना चाहिए क्यों?
ठीक है ठीक है, आपका नहीं आएगा।
भैंसियाँ चराना तुम बताओ पहले देखो भैंसियाँ चुआए रहे और हम ऐले कुछ ऐले कपड़ा पहने और हम दिमाग सोचो कोई देख लिया वहाँ नाचे जा चारों नहीं फैलो हुए।
अरे तो आप डरने वाली बात नहीं, वीडियो ही तो बनाते हैं।
जानने वाली बात ही है तो वो अब जो सब करे अब देखो हम लोग बंद कर दो तुम पहले।
अरे बंद है वो, आप बताइए। चलो खेत वगैरह दिखा रहे हैं, आप बताइए।
आगा आ खेत तो खेत दिखा रहे कि खेत खेत कर रहे अब वो कह रहे Sirsaganj सौ सौ किलोमीटर दूर से आलू की सरांद जात अंधू चलो है भजत वो Sirsaganj में तुम कहा Sirsaganj कहाँ जाओ कहने क्या लगुआ जाओ तुम?
हाँ Sirsaganj का अरे जाएंगे कहीं नहीं, वीडियो वीडियो बनाते हैं, जैसे शहर बाई शहर दिखाते हैं आपका।
अरे लगुआ हमें मैं चूतिया बनाओ कहो घरे जाओ सो बताए दो।
अरे घर नहीं जा रहे किसी की, हम वीडियो बनाते हैं, जैसे कि आपके शहर को दिखाएंगे, यूट्यूब पे डालेंगे।
हाँ।
अब बताओ तो आपकी भी फ़ोटो ले लें।
आज हमें मना कर दिया अब घुस जाए तुम्हारी फोटो भीतर। हाँ बंद करो जाए पहले जाओ ये ये मत घुमाइयो हने ना जुमे ना भैंसियाँ तो बताओ कोई नातेदार दिखे जाके ये देखो कैसे डोकर कहाँ कर रही हैं। ये चले जाओ सीधे डेढ़ हाथ पे मुड़े जाए और डेढ़ हाथ पे तो मार्केट ही मार्केट है।
ठीक, हाँ हाँ। अच्छा वो वाइट कलर का मकान बना उसके।
हाँ हाँ भाई डेढ़ हाथ मोड़ो तुम मन तो ये कच्चे में चले का को आई।
अरे वो कच्चे में क्या, वो एक भैया थे, उन्होंने बताया था कि इधर साइड चले जाओ, इधर साइड से सीधा शॉर्टकट पड़ेगा।
अरे शॉर्टकट घूसे रोड चले मारे शॉर्टकट हम घुसते बच्चे ये सीधे निकल जाओ तुम डेढ़ हाथ पे ठीक है।
ठीक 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 बाबा,
हाँ और Sirsaganj है यहाँ आलू सरान अंदू चलो बजत वो कूदत वो क्या धन्यवाद।
ठीक बाबा, बहुत बहुत धन्यवाद बाबा।
यहाँ का ब्लॉग शूट करने आए हैं और फ्रेंड्स इस कस्बे से जुड़ी वो वो जानकारी लेके आया हूँ जो आपको नहीं पता होंगी, जैसे कि यहाँ के पुराने नाम के बारे में और इस कस्बे को और किन किन नामों से जाना जाता है, ये सब कुछ मैं इस वीडियो के माध्यम से बताऊँगा। और फ्रेंड्स ये भी बताऊँगा कि इस कस्बे का एक नाम ऐसा भी है जो आप गूगल करके देखेंगे तो आप आश्चर्यचकित रह जाएंगे कि इस कस्बे, एक छोटा सा कस्बा अपने आप में इतनी बड़ी पहचान रखता है। चलिए चलते हैं आगे, दिखाते हैं आपको।
चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं sirsaganj की कुल जनसंख्या के बारे में। जो sirsaganj की कुल जनसंख्या है वो 2011 की जनगणना के अनुसार वो है तकरीबन बत्तीस हज़ार के करीब। और फ्रेंड्स, sirsaganj से मैनपुरी की दूरी है वो है तकरीबन 40 किलोमीटर। और फ्रेंड्स, शिकोहाबाद से sirsaganj की दूरी है वो है 12 किलोमीटर। अब बात करते हैं यहाँ के मेन मार्केट की। जो यहाँ का जो मेन मार्केट है वो काफ़ी बड़ा है। जितने भी आसपास के गांव के लोग हैं वो sirsaganj का ही मार्केट करते हैं, क्योंकि sirsaganj के मार्केट में आपको ज़रूरत का वो सभी सामान मिल जाता है जो एक मार्केट में होना चाहिए। सबसे अच्छी बात है ये। बात की जाए यहाँ के कुल मंदिरों की, तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो मंदिर है ना वो कम तकरीबन तीन तीन सौ चार चार सौ साल पुराने मंदिर हैं, जैसे कि हनुमान गिरी। ये अगर आप sirsaganj कभी आते हैं तो इन मंदिरों को ज़रूर घूमने आइए। आपको ऐसे मंदिर शायद ही आपको उत्तर भारत में कहीं देखने को मिले। तीन तीन सौ चार चार सौ साल पुराने मंदिर अब तो गायब ही हो चुके हैं कुल मिला के, यहाँ पे आपको अभी भी देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स sirsaganj आते हैं तो मंदिर ज़रूर घूमिए, हनुमान गिरी हो गया और भी बहुत सारे मंदिर हैं, आप ज़रूर देखने आइए। जैसा कि दोस्तों अभी आप देख रहे होंगे, अब मैं आगे लेके चलूँगा और आगे दिखाऊँगा और क्या कुछ देखने को मिलता है। यहाँ से मुड़ूंगा मैं आप दाईं तरफ, और दाईं तरफ मैं आपको सीधा लेके चल रहा हूँ मेन रोड की तरफ। मेन रोड की तरफ लेके चलूँगा और फिर मैं आपको दिखाऊंगा पूरा मेन मार्केट। अब दोस्तों यहाँ से मुड़ेंगे हम दाईं तरफ और आगे लेके चलेंगे, आगे दिखाएंगे और क्या कुछ देखने को मिलता है। अभी मॉर्निंग के करीब ग्यारह बज चुके हैं और ज़्यादा भीड़ भाड़ भी नहीं है, मार्केट में भी ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं है। मॉर्निंग में अगर मोटो ब्लॉगिंग करते हैं तो ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं देखने को मिलती है सड़क पे, तो इसलिए वीडियो की क्वालिटी भी ठीक आती है। आगे चलते हैं। अभी आप जो रेड कलर की जो बिल्डिंग देख रहे हैं ये है श्री मुन्ना लाल जैन धर्मशाला। अब हम आ चुके हैं श्री मुन्ना लाल जैन धर्मशाला की तरफ, दिखाते हैं आपको। ये देख सकते हैं आप, ये है जैन धर्मशाला। और आगे इस कट से सीधा मैं राइट साइड मुड़ूंगा। हम आ चुके हैं sirsaganj के मेन रोड पे। अब फ्रेंड्स ये मेन रोड कहाँ को जाता है, तो फ्रेंड्स अगर आप इस रोड से सीधा आगे को जाएंगे तो आप मैनपुरी की तरफ या इटावा की तरफ जा सकते हैं। तो आगे चलते हैं और दिखाते हैं। बाकी तो मैंने फ्रेंड्स इटावा, एटा, मैनपुरी हर जगह के ही ब्लॉग बनाए हैं। आप भी बताइए आप कहाँ का ब्लॉग देखना चाहते हैं, मैं आपके लिए वहीं का ब्लॉग शूट कर दूंगा। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आप अपने शहर का वीडियो मेरे चैनल पे देख सकते हैं। आगे चलते हैं और दिखाते हैं आपको। अब बात करते हैं यहाँ के पुराने नाम के बारे में। दोस्तों यहाँ पे पुराने समय में बहुत सारे ऐसे जंगल हुआ करते थे, बहुत घना घने घने जंगल हुआ करते थे। तो फ्रेंड्स उन्हीं के नाम पर इस कस्बे का नाम रखा गया sirsaganj. सिरसा एक लकड़ी का नाम था, लकड़ी के नाम के आधार पर इस कस्बे का नाम रखा गया sirsaganj. जैसा कि दोस्तों अब आपको पता चल ही गया होगा कि sirsaganj को पुराने समय में किस नाम से जाना जाता था। अब बात करते हैं और भी नामों की, तो वीडियो के एंड तक बने रहिए, आपको बहुत सारे ऐसे नाम जानने को मिलेंगे जो sirsaganj के पुराने नाम थे और अभी भी वो चल रहे हैं। आगे चलते हैं और दिखाते हैं आपको मेन मार्केट पूरा। तो देखिए फ्रेंड्स पूरा मेन मार्केट। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ के मेन मार्केट की, जैसा कि आप ब्लॉग में देख रहे होंगे यहाँ का जो मेन मार्केट है वो काफ़ी बड़ा है। आसपास के जितने भी गांव के लोग हैं वो sirsaganj का ही मार्केट करते हैं, क्योंकि sirsaganj के मार्केट में आपको ज़रूरत का वो सभी सामान मिल जाता है जो एक मार्केट में होना चाहिए। शिकोहाबाद firozabad ना जाके आप sirsaganj का भी मार्केट कर सकते हैं।
अब इस कस्बे से जुड़ी मैं आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी बताता हूँ। इस शहर को कोल्ड स्टोरेज का शहर भी कहा जाता है। अब ये कोल्ड स्टोरेज का शहर क्यों कहा जाता है? अगर आप मैनपुरी साइड से एंट्री करेंगे तो मैनपुरी साइड से जैसे ही एंट्री करेंगे तो आपको इतने सारे कोल्ड स्टोरेज देखने को मिलेंगे, शायद ही आपको पूरे उत्तर भारत में कहीं देखने को मिले। जैसा कि दोस्तों इतना सब कुछ जानने के बाद अब आपको पता चल ही गया होगा कि एक छोटा सा कस्बा अपने आप में कितनी बड़ी पहचान रखता है। वीडियो स्टार्टिंग में मैंने आपसे एक बात बोली थी कि हर शहर, हर गांव, हर कस्बे की अपनी एक अलग पहचान होती है। उसी प्रकार sirsaganj की भी अपनी एक अलग पहचान है। ये शहर आलू के उत्पादन और आलू के व्यापार के लिए तो जाना ही जाता है, साथ ही साथ इस शहर के जो लोग हैं वो काफ़ी अच्छे हैं।
दोस्तों इस कस्बे का एक दूसरा नाम भी है, ना तो आपने कभी सुना होगा इस नाम के बारे में और ना आपने कभी सर्च किया होगा। इस कस्बे का ऐसा नाम है, अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे पटैटो सिटी ऑफ इंडिया के नाम से तो इस कस्बे का नाम आपको गुजरात के बाद दूसरे नंबर पे देखने को मिलेगा। तो आप सोच सकते हैं कि एक इतना छोटा सा कस्बा अपने आप में कितनी बड़ी पहचान रखता है। दोस्तों अगर मेरे द्वारा दी हुई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताएं। और फ्रेंड्स मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। और फ्रेंड्स आप कहाँ का ब्लॉग देखना चाहते हैं कमेंट सेक्शन में बताएं, मैं आपके लिए वहीं का ब्लॉग शूट कर दूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं किसी नेक्स्ट ब्लॉग में।